नमस्कार दोस्तों, मैं सुदीप कुमार नायक काठमांडू नेपाल से। सबसे पहले तो मैं आपको ये जो अभी जो त्योहारों का मौसम है, जो अभी जस्ट जो दशहरा दिवाली जो अभी आने वाला है और छठ माँ का जो हम लोग हिंदू जो राष्ट्र है, यहाँ पे बहुत सारे जो आप लोग भी जो छठ मनाते हैं, इन सब जो मेरे जितने जो व्यूअर्स है, जो मेरे एसोसिएट्स हैं और जो बच्चे या जो पेरेंट्स जो मेरे द्वारा एडमिशन ले चुके हैं, इन सबको मैं यहाँ से पहले तो शुभकामना देना चाहता हूँ। भगवान लक्ष्मी आपके घर में आए और जो भी धन संपत्ति जो भी चीज़ है, सारी चीज़ के खुशी आपके घर में आए। साथ ही ये मैं ये मैसेज क्यों आज बना रहा हूँ, बहुत सारे बहुत दिन से मैं, मैं बीमार हो चुका था डेंगू के वजह से और मैंने कुछ नए वीडियो अपलोड नहीं किए। बहुत सारे मैसेजेज आ रहे हैं, कॉल आ रहे हैं, बच्चे लोग पूछ रहे हैं कि अब नेक्स्ट क्या होगा। हम लोग के पास दो तरह के बच्चे हैं, एक है जो ऑलरेडी हम लोग के पास रजिस्टर्ड कर चुके हैं आप लोग, और किसी न किसी कॉलेज में आपने एक बुकिंग अमाउंट भी दे रखा है। उन लोगों के लिए मैं मैसेज देना चाहता हूँ, अब के पंद्रह या बीस दिन के अंदर में मेडिकल एजुकेशन कमीशन द्वारा जो फॉर्म हर साल पब्लिश होता है वो पब्लिश होने वाला है। जो मैं अपने पुराने सारे वीडियोस में जो मैं बार-बार बोलता हूँ कि अगर आपको नेपाल में MBBS पढ़ना है तो नेपाल का जो MEC medical education commission होता है उसका फॉर्म कंपलसरी आपको भरना है। तो एक्सपेक्टेड पंद्रह या बीस नवंबर के बीच में फॉर्म निकल जाएगा और फॉर्म निकलने के बाद बीस दिन का टाइम रहता है, जनरली बीस से पच्चीस दिन रहेगा, मीन्स पाँच दिसंबर तक आपको फॉर्म भरने का टाइम मिलेगा। ये फॉर्म कैसे भरा जाएगा, क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, क्या साइज़ का फ़ोटो होना चाहिए, कितने जो ये बैंक का जो चार्जेस है, ये सब सारी चीज़ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा, जिससे आपको आसानी रहेगा, जिसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं हो फॉर्म भरने में। मैं एक चीज़ आपको बता दूं जो मैंने पिछले बार भी बोला था, आप ध्यान देंगे कि फॉर्म भरते वक्त आप अपना ईमेल आईडी, अपना फ़ोन नंबर अपना यूज़ करिएगा और ऐसे बैंक से पैसे ट्रांसफ़र करिएगा जो MEC का फॉर्म चार्ज जो पिछले साल पाँच हज़ार रुपये था, वो फॉर्म आप ऐसे बैंक से पैसे ट्रांसफ़र करें जहां यहाँ पे दिखे, नहीं तो बहुत बार पैसे वहाँ से डिडक्ट हो रहे हैं और यहाँ नहीं आ रहे हैं, तो फिर उसके बाद लास्ट में आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो मैं ये इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ जो स्टूडेंट मुझे बार-बार फॉलो कर रहे हैं कि जो या पेरेंट्स की जिसने एडमिशन प्रोविजनल एडमिशन लेके बुकिंग कर रखा है, उनके लिए पंद्रह से बीस नवंबर के पास फॉर्म खुल जाएगा। उस टाइम हम लोग आपको एक-एक बच्चे को फ़ोन करेंगे और आपका फॉर्म का हम लोग वन टू वन हम लोग ऑनलाइन द्वारा आपका फॉर्म फिलअप करेंगे। ये हो गया उनके लिए। बहुत सारे ऐसे भी क्वेरी आ रहे हैं जो जिन्होंने कोई रजिस्ट्रेशन करा के नहीं रखा है, बुकिंग करके नहीं रखे हैं और इंडिया में काउंसलिंग देखना चाह रहे हैं।
मुझे लगता है इंडिया में आपका 15-20 दिन या एक महीने में आपका ख़त्म हो जाएगा जो भी काउंसलिंग चल रहा है। तो मैं ये इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि अगर आप डिलेमा में हैं कि इंडिया या नेपाल, तो डेफिनेटली आप इंडिया ट्राई करना चाहते हैं, आप इंडिया ट्राई कर लो, बट साथ साथ आप एक नेपाल को भी अल्टरनेटिव ऑप्शन रखें। तो ये इसके लिए आप एक MEC का फॉर्म फिलअप करके रखो। आप एक फॉर्म फिलअप करने में नॉमिनल चार्ज है पाँच सात हज़ार रुपये आपका बैंक चार्जेस, ये फ़ोटो प्रिंटिंग ये सब करने के पाँच छः हज़ार रुपये आपका एक्सपेंडिचर आएगा, बट आपका एक साल बच जाएगा। इसीलिए जो नए बच्चे हैं, जो जिन्होंने अभी भी बुकिंग करके नहीं रखा है या रजिस्ट्रेशन नहीं करके रखा है, या आप इंडिया का काउंसलिंग देखना चाहते हो, तो मैं ये मैसेज देना चाहूँगा, डोंट वेस्ट वन ईयर। एक साल बहुत प्रीसियस होता है। नेक्स्ट ईयर भी हो सकता है जितना आपने स्कोर किया उतना ही स्कोर आए या 100-200 आ जाएंगे, उसमें उतने वेरिएशन नहीं आएंगे। ट्यूशन भी, भी आपको इंडिया में देख रहे हो बहुत ही हाई हो चुका है बहुत सारे प्राइवेट कॉलेजेस का। नेपाल का जो एजुकेशन स्टैंडर्ड है, मैंने अपने सारे वीडियो में बोल के रखा है, आप आके खुद भी विजिट कर सकते हो, ईजी है, कन्वीनियंट है। आप आइए, जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट है उन सबसे आप मिल के समझ के देख सकते हो कि कैसा एजुकेशन सिस्टम है। और मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगा, काइंडली अगर आप नेपाल में एडमिशन ले रहे हो तो काइंडली कोई भी ऑथराइज जो रजिस्टर्ड एजेंसी है उनके माध्यम से ही लीजिए। आजकल बहुत सारे यूट्यूब वीडियोस बनते हैं और ऑनलाइन आपको एडवर्टाइजमेंट आ रहा है, इन सब माध्यम से आप लोग एडमिशन ले रहे हो। कल के डेट में ये लंबा जर्नी है, पाँच साढ़े पाँच साल में आपको बहुत सारे प्रॉब्लम आना ही है। ट्यूशन फ़ी जो आप, आप जानते हो एग्रीमेंट, अभी आप तो एडमिशन पाँच लाख रुपए सिर्फ भेज रहे हो, बुकिंग अमाउंट या जो भी require amount to the college, कोई एग्रीमेंट नहीं बन रहा है। कल के डेट में कुछ हॉस्टल का क्लियरिटी बहुत सारी चीज़ नहीं रहते, हिडन कॉस्टेड जो आएंगे उसके लिए ऑथराइज एजेंसी के थ्रू अगर आप जाते हो, रजिस्टर्ड ऑथराइज के थ्रू, या हम लोग के जो एसोसिएट्स हैं उनके माध्यम से आप जाते हो तो आप सेफ हो। हम लोग यहाँ फुल टाइम नेपाल में है, रजिस्टर्ड कंपनी है, लीगली जितने फॉर्मेलिटीज़ है सारे हैं, हम लोग टैक्सेबल पे करते हैं। तो अगर कल आप जो हम लोग के माध्यम से एडमिशन ले रहे हो या हम लोग की जो ऑथराइज एजेंसी के माध्यम से ले रहे हो, तो एक आप एक अपना लीगल आइडेंटिटी आप अपना यहाँ पे रख रहे हो। तो मेरा यही रिक्वेस्ट रहेगा कि जो भी एडमिशन आप लेते हो तो कम से कम आप ये ध्यान दें कि ये ऑथराइज एजेंसी के माध्यम से ही हो, जिससे कल के डेट में कोई भी इश्यूज आए तो वो आपको कवर कर पाए। दूसरा, मैं बहुत सारे वीडियोस में दो चार बार मैंने बोल दिया कि मैं इंडिया आ रहा हूँ, बहुत हेल्थ की वजह से मैं ट्रैवल नहीं कर पा रहा था। मैं और मेरे जो पार्टनर्स हैं, मैं, संतोष भगत, सुनील जी, ये तीनों हम लोग, सुनील शाह, हम लोग पाँच नवंबर से लेके पंद्रह नवंबर तक आपके शहर में रहेंगे। मैं दिल्ली में रहूँगा, सुनील जी आपको पटना में रहेंगे और संतोष उत्तर प्रदेश और झारखंड में रहेंगे। तो पाँच से लेकर दस नवंबर के बीच में और पंद्रह नवंबर तक भी हम लोग हो सकता है रह सके। तो पाँच से पंद्रह नवंबर अगर आप हम लोग से मिलना चाहते हैं तो इंडिया में जो नंबर डिस्प्ले आ रहा है, आप उनमें से किसी से व्हाट्सअप या डायरेक्ट नंबर पे कॉल करके आप एक रजिस्ट्रेशन टाइम ले सकते हो। दूसरा एक और मैं इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आज देना चाहता हूँ। जितने मैं अभी सारे वीडियोस मेरे अभी तक जो भी बने हैं, मैंने MBBS Nepal के बारे में सब बात की है। नेपाल का कॉस्टिंग क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, कैसे ट्रैवल करना है, कॉलेजेस कैसे हैं। बट बहुत सारे क्वेरीज और बहुत सारे मुझे ईमेल एसएमएस आ रहे हैं कि सर आप दूसरा कंट्री के बारे में भी कुछ इन्फॉर्मेशन क्यों नहीं देते हो। तो मैं आपको ये वीडियो के द्वारा मैसेज देना चाहता हूँ कि जो नेक्स्ट मेरे जो वीडियो बनेंगे, अब मैं MBBS in Bangladesh के बारे में भी कुछ टॉपिक आपको शेयर करना चाहता हूँ, क्योंकि जो मेरा एजेंसी है, जो मेरा कंपनी है, ये नेपाल में हम लोग 2007 से रजिस्टर्ड है। मेरा जर्नी ही स्टार्ट हुआ था 2007 में MBBS इन बांग्लादेश में। उस टाइम में से जितने भी नेपाल से जो बच्चे देखेंगे, मैक्सिमम बच्चे हम लोग के द्वारा रिक्रूट बांग्लादेश में हुए हैं। तो अब मैं वही इन्फॉर्मेशन, वही जो मेरे पास जो नॉलेज है और जो मेरे कॉन्टैक्ट्स है, जो इश्यूज़ जो हम लोग आपको नहीं आए, वो MBBS in Bangladesh के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियोस डालूंगा। उसके एलिजिबिलिटी के बारे में, कॉस्ट के बारे में, कौन सी यूनिवर्सिटी जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए, जो आप लोग सुनते हो जीपीए सेवन जीपीए क्या है, ये कैसे एलिजिबिलिटी कैलकुलेट करेंगे, ईयर गैपिंग क्या रहेगा। मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा, अगर बांग्लादेश अगर आप डेस्टिनेशन बहुत लोग जा भी रहे हैं या जाना चाहते हैं तो काइंडली आपको ध्यान देना है कि आपको एक साल से ज़्यादा गैपिंग नहीं होना है। एक साल से ज़्यादा आपका गैपिंग है तो आपको प्रॉब्लम आएगा, बायोलॉजी में सिक्सटी परसेंट है या नहीं है। तो ये सारे टॉपिक्स हम लोग एक स्पेशल वीडियो आपको मैं MBBS in Bangladesh के बारे में नेक्स्ट जो मेरा नेक्स्ट अपलोड रहेगा उसमें मैं बनाऊंगा और वो सारे बांग्लादेश के बारे में आपको अपडेटेड रहेगा। तो मैं फिर ये यही बोल के सारे जो मुझे लगता है मैं एक समरी कर दूं कि पहला जो बच्चे रजिस्टर्ड हो गए उनके लिए आप बहुत जल्दी फॉर्म खुलने वाला है। फॉर्म भरते वक्त काइंडली ध्यान से फॉर्म भरे जिससे आपका बाद में जाके कैंसिलेशन नहीं आए। फॉर्म के जो चार्जेस है ये सब आप अच्छे बैंक से फॉर्म करें या तो हम लोग यहाँ हेल्प कर देंगे। अपने ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर, जो भी आइडेंटिटी है ये सब आप खुद यूज करें, जो आपके पास सारा कंट्रोल रहे। दूसरा, जो बच्चे रजिस्टर्ड नहीं कर रखे हैं वो भी अपना MEC का फॉर्म फिलअप करके इंडिया में काउंसलिंग आप देख सकते हैं, एटलीस्ट आपके पास एक दूसरा अपॉर्चुनिटी भी रहेगा। तीसरा, हम लोग नवंबर पाँच से लेके पंद्रह नवंबर तक इंडिया में ट्रैवल कर रहे हैं। आप जो डिस्प्ले में नंबर है उसमें से किसी में से कांटेक्ट करके आप हम लोग को वहाँ मिल सकते हैं। चौथा जो मैं इम्पोर्टेंट मैसेज जो मैंने दिया, जो बांग्लादेश के मेरे लिए बहुत क्वेरीज भी आ रहे हैं मुझे कि आप बताइए या नया डेस्टिनेशन, तो बांग्लादेश का मैं नेक्स्ट व्यू आपको उसी में करूँगा। यही बोल के मैं फिर से आप लोग से, आप लोग को जो भी कुछ और भी क्वेरी रहेगा तो आप व्हाट्सअप ये इन सबसे कर सकते हो। और दीपावली छठ का शुभकामना देते मैं अपना यहीं पे सारा इन्फॉर्मेशन यहीं क्लोज करना चाहूँगा। Thank you.